महत्वपूर्ण अनुच्छेद की बात की जाए तो यह एक सोने पर सुहागा है, अर्थात Polity की बात की जाए तो यह उसकी एक आत्मा है। यानी Polity में यानी अनुच्छेद यानी महत्वपूर्ण अनुच्छेद की बात की जाए तो Polity का एकदम बहुत ही ज़्यादा निचोड़ है। यानी Polity की अनुच्छेद आपको याद हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद। समझिए कि Polity खत्म ही है, यानी थोड़ा बहुत उसके बारे में डेफिनेशन या अर्थात थोड़ी थोड़ी उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लें तो एक बहुत ही विस्तृत ज्ञान हो जाती है Polity. लेकिन सबसे बड़ी बात रहती है कि महत्वपूर्ण अनुच्छेद आपको याद रहना चाहिए, एकदम जुबान पर आपको याद रहना चाहिए। तो आज हम लोग महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में डिस्कस करेंगे। मैंने पहला वीडियो दी-, पहला वीडियो दिया था, उसमें आप लोगों ने बहुत अच्छा खासा रिस्पॉन्स दिया। आज फिर उसी का सेकेंड वीडियो है, जो कि मैं अनुच्छेद 124 से स्टार्ट करूंगा और 368 अनुच्छेद तक, यानी जहां तक कि samvidhan संशोधन होता है लास्ट तक, वहां तक मैं जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है उन्हें मैं कंप्लीट करने का प्रयास करूंगा। तो जो लोग पुराने वीडियो को नहीं देखे हैं तो उसे भी देख लीजिएगा। पहले ये वीडियो शुरुआत हुई है तो इसे पूर्ण हम लोग क्या करें, समाप्त कर लें। तो हम लोग अनुच्छेद 124 से स्टार्ट कर रहे हैं। अनुच्छेद 124 में है क्या आखिरकार? अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 124 में है क्या? सुप्रीम कोर्ट, यानी भारत में क्या होगा, एक सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय होगा। भारत में क्या होगा, एक सुप्रीम कोर्ट होगा। लेकिन इसी जगह सुप्रीम कोर्ट थोड़ा सा यदि अनुच्छेद को बदल दिया जाए, थोड़ा सा अनुच्छेद को यदि मॉडिफाई कर लिया जाए, तो इसी जगह क्या हो जाएगा, 214 यानी 2 पहले रख दिया जाए और 1 4 है ही, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, हाई कोर्ट। क्या हो जाएगा, हाई कोर्ट। ये पॉइंट अच्छे से आप लोग याद रखिएगा, मैं इसे आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले अनुच्छेद नंबर 124 में क्या हुआ हमारे पास में, सुप्रीम कोर्ट, यानी भारत में क्या होगा, एक सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय होगा। और आगे की बात की जाए अनुच्छेद, आ, इसी से रिलेटेड एक दो अनुच्छेद और है, जो कि अनुच्छेद नंबर 137 है और 143 है। अनुच्छेद नंबर 137 में क्या है, अनुच्छेद नंबर 137 में, अनुच्छेद नंबर 137 में है क्या, न्यायिक पुनरावलोकन। क्या है, न्यायिक पुन-, पुनर्विलोकन। अनुच्छेद नंबर 137 में क्या है, न्यायिक पुनर्-, पुनर्विलोकन। और अनुच्छेद नंबर, अनुच्छेद नंबर 143 में, अनुच्छेद नंबर 143 में है क्या हमारे पास में कि सुप्रीम कोर्ट, ध्यान समझिएगा, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट राष्ट्रपति महोदय जी को, अच्छे समझिएगा, सुप्रीम कोर्ट राष्ट्रपति महोदय जी को सलाह दे सकता है।
क्या दे सकते हैं? सलाह दे सकता है, सुप्रीम कोर्ट दे सकता है। अब यह सलाह राष्ट्रपति महोदय जी माने या ना माने, यानी राष्ट्रपति महोदय जी के संबंध में कहा जाए तो राष्ट्रपति महोदय जी अनुच्छेद एक सौ तिरालीस की सहायता से सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांग सकते हैं। अब यह सलाह मांगेंगे तो भाई साहब ये सलाह मान जाए या ना माने, यह किस पर डिपेंड करेगा? राष्ट्रपति महोदय जी पर। यानी सुप्रीम कोर्ट सलाह दे सकता है और राष्ट्रपति जी महोदय जी सलाह ले सकते हैं। अब माने या ना माने राष्ट्रपति महोदय जी पर यह डिपेंड होता है। तो यानी तीन अनुच्छेद अभी हमने सीख लिया कि सुप्रीम कोर्ट से पहला क्या था, 124 में अनुच्छेद में सुप्रीम कोर्ट, और एक सौ सैंतीस में न्यायिक पुनरावलोकन, और एक सौ तिरालीस में, एक सौ तिरालीस में राष्ट्र सुप्रीम कोर्ट राष्ट्रपति महोदय जी को सलाह दे सकते हैं। अब एक सौ तिरालीस हो गया। अब इसके आगे हम लोग अनुच्छेद नंबर 148 की बात करेंगे। अनुच्छेद एक सौ, एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस में क्या है? कैग। अनुच्छेद 148 में क्या है? CAG, controller auditor and general, नियंत्रक महालेखा एवं परीक्षक। बहुत बार अनुच्छेद ये पूछा जाता है कैग किसमें है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। तो अनुच्छेद नंबर 148 तुम दिमाग में बैठा लीजिएगा। चार अनुच्छेद अभी तक मैंने बताया है। एक क्या सुप्रीम कोर्ट का गठन, और सेकंड वाला क्या है एक सौ सैंतीस में न्यायिक पुनरावलोकन, और एक सौ तिरालीस में क्या देखते रहिएगा सुप्रीम कोर्ट सलाह दे सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट सलाह दे सकता है राष्ट्रपति महोदय जी को, और 148 में क्या कैग। ये तो बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे की बात की जाए तो अब हम लोग चलते हैं कि एक सौ बावन अनुच्छेद में कहाँ पर चलेंगे, इसके आगे जस्ट एक सौ बावन में अनुच्छेद एक सौ बावन, अनुच्छेद एक सौ बावन में क्या है कि उपराज्यपाल, राज्यपाल, सॉरी राज्यपाल, राज्यपाल वो भी इनकी क्या है परिभाषा है। अनुच्छेद नंबर एक सौ बावन में राज्यपाल की क्या दी गई है, परिभाषा दी गई है। राज्यपाल महोदय जी के क्या दी गई है परिभाषा। और राज्यपाल राज्यों के लिए क्या होंगे, राज्यपाल होंगे। अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन में बताया गया है। अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन में, अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन में राज्यों के लिए, राज्यों के लिए राज्यपाल, राज्यों के लिए राज्यपाल। तो दो प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा कि राज्यपाल की परिभाषा किस अनुच्छेद में दी गई है, तो अनुच्छेद नंबर एक सौ बावन में राज्यपाल की परिभाषा, जबकि अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन में, अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन में राज्यों के लिए क्या होगा, एक राज्यपाल होगा। राज्यों के लिए क्या होंगे, एक राज्यपाल होंगे। अब अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन के आगे हम लोग अनुच्छेद नंबर एक सौ इकसठ स्टार्ट करेंगे। अनुच्छेद नंबर एक सौ इकसठ क्या है, राज्यपाल, जो राज्यपाल है उनके पास क्षमादान की शक्ति मौजूद है। राज्यपाल के पास क्षमादान की शक्ति मौजूद है। तो अनुच्छेद नंबर, अनुच्छेद नंबर एक सौ इकसठ में राज्यपाल के पास, राज्यपाल के पास क्या है? क्षमादान की शक्ति है। राज्यपाल के पास क्षमादान की शक्ति, यानी राज्यपाल महोदय जी किसी को क्षमा कर सकते हैं, हैं। और अनुच्छेद नंबर बहत्तर के अंतर्गत, अनुच्छेद नंबर बहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति महोदय जी को क्षमादान की शक्ति है। यानी राज्यपाल की बात की जाए तो अनुच्छेद नंबर एक सौ इकसठ, जबकि यदि उपराष्ट्र राष्ट्रपति बात, राष्ट्रपति महोदय जी की बात की जाए तो अनुच्छेद नंबर बहत्तर के अंतर्गत ये दो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, और राज्यपाल वाला और एक राष्ट्रपति महोदय जी वाला। अब आगे की बात की जाए तो अनुच्छेद नंबर एक सौ इकसठ हो गया, जिस जस्ट इसके आगे हम लोग अनुच्छेद की बात करेंगे तो अनुच्छेद नंबर अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरसठ में बात की जाए तो मंत्रिपरिषद होगा। क्या होगा? मंत्री परिषद। एकदम अनुच्छेद को एकदम सीरियस याद कर लेना। अनुच्छेद जैसे एक सौ चौबीस हुआ, एक सौ सैंतीस हुआ, एक सौ तिरालीस हुआ, एक सौ अड़तालीस हुआ, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन, एक सौ इकसठ, एक सौ तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, ऐसे एकदम क्रम से एकदम याद रहना चाहिए, गिनती की तरफ, पहाड़े की तरह, एकदम तभी मजा आता है। तो इसे दो तीन बार, तीन चार बार शाम सुबह शाम सुबह पढ़ेंगे एकदम रट जाएगा। जैसे गिनती पहाड़ा नहीं होता है, पूरा का पूरा एकदम सीरियल से कौन कौन से इंपॉर्टेंट एकदम सीरियल बाई से तैयार हो जाएगा। हम लोग बात कर रहे हैं कि अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरसठ में, अनुच्छेद नंबर में एक सौ तिरसठ में राज्य में क्या होगा? मंत्रिपरिषद, यानी मंत्रिपरिषद के गठन की बात की गई है अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरसठ में, और मंत्रिपरिषद की गठन हो गई अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरसठ में। अब एक सौ चौंसठ जस्ट उसके नीचे अनुच्छेद नंबर एक सौ चौंसठ में सीएम की नियुक्ति की बात की गई है। किसके बात की गई है? सीएम जी की, यानी सीएम मतलब मुख्यमंत्री जी की नियुक्ति की बात की गई है। अनुच्छेद नंबर एक सौ चौंसठ में क्या किसकी बात की गई है? सीएम की नियुक्ति, सीएम जी की क्या की गई है? नियुक्ति। और सीएम जी की नियुक्ति, सीएम जी की नियुक्ति कौन करेंगे? राज्यपाल महोदय जी करेंगे। कौन करेंगे? राज्यपाल। यानी एक सौ तिरसठ, एक सौ चौंसठ तो हो गया। अब एक सौ पैंसठ क्या है? महाधिवक्ता है। क्या है? महाधिवक्ता है। अनुच्छेद नंबर एक, अनुच्छेद नंबर एक सौ पैंसठ में क्या है? महाधिवक्ता है। अनुच्छेद नंबर एक सौ पैंसठ में क्या है? महाधिवक्ता है। जैसे कि जैसे कि केंद्र सरकार के पास, केंद्र सरकार के पास में महान्यायाधीश होते हैं, यानी महान्यायाधीश मतलब न्याय वकील, यानी सरकार का वकील महान्यायवादी होता है। ऐसे ही, ऐसे ही वहाँ केंद्र में, ऐसे ही राज्य में क्यों वकील कौन होता है? महाधिवक्ता होता है। यानी प्रधानमंत्री के लिए महान्यायाधीश, महान्यायाधीश अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत, और जबकि मंत्रिपरिषद यानी सीएम के लिए, सीएम के लिए महाधिवक्ता वकील की तरह कार्य करते हैं। या और कई बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि भारत में सबसे बड़ा वकील कौन होता है, तो महान्यायाधीश होता है, जो कि अनुच्छेद नंबर छिहत्तर होता है। और यदि महाधिवक्ता की बात की जाए तो अनुच्छेद नंबर एक सौ पैंसठ, यानी तीन अनुच्छेद दम तड़ातड़ हो गए, एक सौ तिरसठ, एक सौ चौंसठ, एक सौ पैंसठ। जब मंत्रिपरिषद होंगे, मंत्रिपरिषद में क्या बनेंगे, सीएम, सीएम के, के पास क्या होना चाहिए, एक महाधिवक्ता की बात की।
अब आगे चूंकि सीएम की।
अब अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के बाद हम लोग अनुच्छेद नंबर अब अगले की बात करेंगे, अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ। अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ में क्या कहा गया है, अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ, अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ में विधानमंडल की बात की गई है। विधानमंडल यानी विधानमंडल, अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ में किसकी बात की गई है, विधानमंडल। जैसे कि केंद्र सरकार के पास में क्या होता है, संसद होता है। केंद्र सरकार में क्या होता है, संसद होता है, यानी पूरे भारत के लिए संसद होता है। और ऐसे प्रत्येक राज्य के लिए में क्या होता है, विधानमंडल होता है। विधानमंडल में क्या होंगे, दो अंग होंगे मुख्यतः, और जैसे कि एक ये हो गए विधान परिषद और विधानसभा, विधान परिषद और विधानसभा। विधान परिषद, विधान परिषद ध्यान दीजिएगा, विधान परिषद प्रत्येक राज्य में नहीं है, विधान परिषद प्रत्येक राज्य में नहीं है। अभी आगे मैं बता दूंगा किस किस राज्य में विधान परिषद है, लेकिन विधान परिषद प्रत्येक राज्य में नहीं है। यह विधानसभा पर डिपेंड होता है कि उस राज्य में विधान परिषद बनाया जाए या तो नहीं। यानी कहने का मतलब कि अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में विधानमंडल है, जस्ट इसके आगे, जस्ट इसके आगे ध्यान दीजिएगा, अनुच्छेद नंबर एक वन सिक्सटी नाइन में विधान परिषद, विधान परिषद की गठन और विघटन, यानी विधान परिषद का गठन कर दिया जाए या तो विघटन, यानी यह चीज़ हमेशा नहीं रहती है। किसी किसी राज्य में विधान परिषद है, किसी किसी राज्य में विधान परिषद नहीं है। इसका गठन और विघटन की बात किस अनुच्छेद में की गई है, अनुच्छेद नंबर 169 में। आगे की बात की जाए तो हम लोग इसी में आगे चलेंगे। विधान परिषद हो गया, अब विधानसभा की संरचना, अब यहाँ पर हम लोग आगे चल रहे हैं अनुच्छेद नंबर 170 में। अनुच्छेद 170 में, अनुच्छेद 170 में विधानसभा, विधानसभा ध्यान दीजिएगा, विधानसभा, विधानसभा की संरचना, विधानसभा की संरचना, यानी विधानसभा की संरचना में कैसे कैसे क्या होंगे। अब विधानसभा, विधानमंडल एक अलग ही टॉपिक है अपना, पूरा थोड़ा सा विस्तृत टॉपिक है, तो उसके बारे में अलग अलग पढ़ना पड़ता है। तो यहाँ पर सिर्फ अभी अनुच्छेद ही याद रखिएगा कि विधानमंडल की संरचना किस अनुच्छेद में बात की गई, अनुच्छेद नंबर 170 में। यदि आगे बताया जाएगा तो यदि या तो हो सकता है यूट्यूब पर आप सर्च कर लीजिएगा विधानसभा की संरचना, तो वहाँ पर तमाम मतलब कि कम से कम पंद्रह बीस मिनट की वीडियो कोई ना कोई मिल जाएगी और उसे आप लोग देख लेंगे, अच्छे से समझ में आ जाएगा। हो सकता है पूरा विधानमंडल ही सर्च करेंगे तो दोनों कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे, लेकिन हम थोड़ा सा महत्वपूर्ण अनुच्छेद के ओर डिपेंड हो रहे हैं तो उसे करवा दें, तब फिर आगे कुछ होगा जो सो होगा।
तो हम लोग अनुच्छेद नंबर 170 में क्या बात कर रहे हैं, विधान मंडल, विधानसभा की संरचना। अनुच्छेद नंबर 170 में विधानसभा की संरचना, जस्ट इसके आगे विधान परिषद की संरचना। अनुच्छेद नंबर, अनुच्छेद 171 में विधान, विधान परिषद, ध्यान दीजिएगा, विधान परिषद की संरचना, विधान परिषद की क्या है, विधान परिषद की संरचना है। यानी चार अनुच्छेद यहाँ से आपको इंपॉर्टेंट मिल गए, एक सौ अड़सठ, एक सौ उनहत्तर, एक सौ सत्तर, एक सौ इकहत्तर। एक सौ अड़सठ में क्या है, विधानमंडल है। एक सौ अड़सठ में क्या है, विधानमंडल है। जबकि एक सौ उनहत्तर में विधान परिषद, ध्यान समझिएगा, विधान परिषद की गठन और विघटन, यह जरूरी नहीं है सब राज्य में हो विधानसभा, विधान परिषद, यह किसी में गठन कर दिया गया है, किसी में नहीं है, विघटन हटा दिया गया है। तो विधानसभा के गठन और विघटन की बात की इसमें की गई है अनुच्छेद नंबर 169 में। और अनुच्छेद नंबर 170 में, अनुच्छेद नंबर 170 में विधानसभा की संरचना, जबकि अनुच्छेद नंबर 171 में विधान परिषद की संरचना की बात की गई है। अब आगे की बात करें हम तो अनुच्छेद नंबर, अब यहाँ पर हम देखे थे कि अनुच्छेद नंबर 214 था ना, जस्ट इसके आगे हम लोग यूज करें अनुच्छेद नंबर, सॉरी 124 था ना, अनुच्छेद नंबर 214 की बात करेंगे। अनुच्छेद नंबर चौदह, दो सौ चौदह में है क्या, अभी भी या, बताया था मैंने, याद है किसी को? हाई कोर्ट, किसका, किसकी बात कर रहे हैं कि हाई कोर्ट, हाई कोर्ट कहाँ पर है, अनुच्छेद नंबर, अनुच्छेद नंबर 214 में। राज्यों के लिए क्या है, एक हाई कोर्ट होगा। राज्यों में क्या होगा, हाई कोर्ट होगा। क्या होगा, अनुच्छेद नंबर 214 के अंतर्गत हाई कोर्ट की बात की गई है। अब आगे की बात करी जाए तो अनुच्छेद नंबर 214, इसी से रिलेटेड अनुच्छेद नंबर 231, अनुच्छेद नंबर 231 में क्या है, अनुच्छेद 231, अनुच्छेद 231 में है क्या, राज्यों के लिए है। आ, अनुच्छेद नंबर 231 में क्या है कि आ, हाँ, एक ही हाई कोर्ट दो या दो से अधिक राज्यों के लिए, दो या दो से, दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट। बहुत लंबा हो गया क्या सेंटेंस सर, चलिए हो गया, बता दे रहा हूँ, बस आप समझ लीजिएगा कि जैसे कि अनुच्छेद नंबर 214 में, अनुच्छेद नंबर 214 में हाई कोर्ट की बात की गई, जबकि अनुच्छेद नंबर, जबकि अनुच्छेद नंबर 231 में दो या दो से अधिक, ध्यान समझिएगा, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए क्या होगा, एक हाई कोर्ट की गठन की बात की गई है। यानी दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक क्या होगा, हाई कोर्ट की बात की गई है अनुच्छेद नंबर 231 में। अब अनुच्छेद नंबर 231 के आगे हम लोग चलेंगे।
आगे की बात की जाए तो अनुच्छेद नंबर
अनुच्छेद नंबर दो सौ छाछठ, अनुच्छेद नंबर दो सौ छाछठ में क्या है? अनुच्छेद नंबर दो सौ छाछठ में, अनुच्छेद नंबर दो सौ छाछठ में संचित निधि क्या है? संचित निधि है। दो सौ छाछठ में क्या है? संचित निधि। हाँ चलिए इसी से लिख देते हैं, संचित निधि है। अनुच्छेद नंबर दो सौ छाछठ में क्या है? संचित निधि है। जबकि अनुच्छेद नंबर दो सौ सड़सठ में क्या है? दो सौ सड़सठ में क्या है? आकस्मिक निधि है, आकस्मिक निधि है, आकस्मिक निधि। संचित निधि में होता है क्या कि कभी किसी को वेतन वेतन देना होता है तो संचित निधि से ही दिया जाता है। जबकि इस आकस्मिक निधि से क्या होती है कि जब वित्तीय आपात या तमाम प्रकार के जिस संकट काल में इस आकस्मिक निधि से धन रुपया पैसा को निकाला जाता है। आकस्मिक निधि और संचित निधि दो निधियां हैं भारत में, संचित निधि और आकस्मिक निधि। कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि आकस्मिक निधि के किसमें, आकस्मिक निधि, आकस्मिक निधि की किसमें चर्चा की गई, किस अनुच्छेद में चर्चा की गई, तो अनुच्छेद नंबर एक दो सौ सड़सठ में आकस्मिक निधि है। जबकि अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी में, ध्यान दीजिएगा दो सौ अस्सी वाला वेरी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद नंबर, अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी में, अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी में क्या है? वित्त आयोग है। क्या है? वित्त आयोग है। अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी में क्या है? वित्त आयोग है, जो कि करों का बंटवारा करते हैं। तो ये अच्छे से याद रखिएगा कि अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी में क्या है? वित्त आयोग है। एक बार हम अभी रिकॉल करेंगे, पूरा का पूरा एकदम तैयार हो जाना चाहिए। अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी में क्या है? वित्त आयोग है। अब अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी, अनुच्छेद नंबर तीन सौ पंद्रह में क्या है? यूपीएससी। अनुच्छेद नंबर तीन सौ पंद्रह में क्या है? यूपीएससी की बात की गई है। यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग है, संघ लोक सेवा आयोग है। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे वित्त आयोग एक अलग से टॉपिक ही बनेगा, तो यहाँ पर हम लोग वित्त आयोग के बारे में पूरा डिटेल के बारे में पढ़ेंगे, वित्त आयोग क्या होते हैं, कैसे होते हैं। अभी हाल फिलहाल में याद रखिएगा अनुच्छेद नंबर दो सौ अस्सी के अंतर्गत वित्त आयोग है, जबकि अनुच्छेद नंबर तीन सौ पंद्रह में क्या है? यूपीएससी है, संघ लोक सेवा आयोग है। और अनुच्छेद नंबर तीन सौ चौबीस में, अनुच्छेद नंबर तीन सौ चौबीस में निर्वाचन आयोग है। ये तो कईयों बार पूछ लिया गया कि निर्वाचन आयोग की बात किसमें की गई है, तो अनुच्छेद नंबर तीन सौ चौबीस में, अनुच्छेद नंबर तीन सौ चौबीस में निर्वाचन आयोग, निर्वाचन, निर्वाचन आयोग। आप लोग कमेंट में हमें जरूर बताइएगा कि इसमें निर्वाचन आयोग यानी मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो कौन है, तो यहाँ पर कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा निर्वाचन के बारे में। अनुच्छेद नंबर तीन सौ चौबीस में क्या है? निर्वाचन आयोग है। अगले की बात की जाए तो हम लोग अनुच्छेद नंबर तीन सौ तिरालीस में, अनुच्छेद नंबर तीन सौ तिरालीस में क्या है? राजभाषा की बात की गई है। अनुच्छेद नंबर, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस, अनुच्छेद नंबर तीन सौ तिरालीस में किसकी बात की गई है? राजभाषा। और राजभाषा के रूप में हमारे पास में जानते ही हिंदी है, और लिपि कौन सी है? देवनागरी है। लिपि कौन सी है? देवनागरी लिपि। कौन सी लिपि है? देवनागरी है। अनुच्छेद नंबर दो सौ तीन सौ तिरालीस है ना, हाँ, अनुच्छेद नंबर तीन सौ तिरालीस में क्या बात की गई है? राजभाषा की बात की गई है। अनुच्छेद नंबर अब तीन चार अनुच्छेद बहुत इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद नंबर तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात, जबकि तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन और तीन सौ साठ में वित्तीय आपात की बात की गई है। हम लोग तीन सौ बावन में चल रहे हैं। अनुच्छेद नंबर तीन सौ बावन में क्या है? राष्ट्रीय आपात, जो कि हमारे भारत में राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रीय आपात जो कि हमारे भारत में तीन बार लागू हो चुकी है, तीन बार लगाया गया है राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात। और तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन, ये तो न जाने कितनी बार लगा दिया गया है राष्ट्रपति शासन। पहले जम्मू कश्मीर में रोज लगा करते थे राष्ट्रपति शासन। अनुच्छेद नंबर तीन सौ साठ वित्तीय आपात, ये हमारे भारत में अभी आज तक एक भी बार नहीं लगी है वित्तीय आपात, इमरजेंसी। यानी तीन अनुच्छेद यहाँ से आपको अच्छे से याद रखना है। तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात और यह तीन बार लगी है, और तीन सौ छप्पन में राष्ट्रीय राष्ट्रपति शासन और तीन सौ साठ में वित्तीय आपात, यानी आपात से संबंधित तीन अनुच्छेद आपको एकदम जुबान पर होना चाहिए। और एक लास्ट अनुच्छेद की बात करें हम लोग, अनुच्छेद नंबर तीन सौ अड़सठ में, अनुच्छेद नंबर तीन सौ अड़सठ में जगह तो नहीं दिख रहा है, तो अनुच्छेद नंबर तीन सौ सड़सठ हम डायरेक्ट बताते हैं, संविधान संशोधन है। अनुच्छेद नंबर तीन सौ सड़सठ क्या है? तीन सौ सड़सठ संविधान संशोधन, संविधान संशोधन। अनुच्छेद नंबर तीन सौ सड़सठ क्या है? संविधान संशोधन। एक बार इसे और देख लीजिएगा और थोड़ा सा बगल होते हैं इसकी शॉर्ट ले लीजिएगा और कॉपी में नोट्स जरूर बना लीजिएगा। तो हम साइड होते हैं। I hope कि आप लोग ले चुके होंगे। तो आपको अच्छे से एकदम पूरा का पूरा एकदम टेबल वाइज तैयार रहना चाहिए। तो एक बार हम पुनः रिकॉल करवा लेते हैं, कहाँ से स्टार्ट किए थे, याद आ रहा है किसी को? अनुच्छेद नंबर तीन सौ एक सौ चौबीस से, अनुच्छेद एक सौ चौबीस में, अनुच्छेद एक सौ चौबीस में किसकी बात की गई थी? सुप्रीम कोर्ट, और इसी को थोड़ा सा पलट दिए थे दो सौ चौदह में हाई कोर्ट हो गया था। और आगे की बात की जाए तो अनुच्छेद नंबर एक सौ सैंतीस में न्यायिक पुनरावलोकन, जबकि अनुच्छेद नंबर, जबकि अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरालीस में क्या था? Supreme court. Supreme court किसको सलाह दे सकता है? राष्ट्रपति महोदय जी को सलाह दे सकते हैं। अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़तालीस में कैग, अनुच्छेद नंबर एक सौ बावन में आप लोग देखते रहिएगा, अनुच्छेद नंबर एक सौ बावन में राज परिभाषा दी गई है किसकी? राज्यपाल की। अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन में राज्यों के लिए राज्यपाल होंगे। अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ में क्षमादान की शक्ति दी गई है। अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरसठ में मंत्रिपरिषद, अनुच्छेद नंबर एक सौ चौंसठ में क्या होंगे, एक सीएम होंगे जिसकी नियुक्ति कौन करेंगे, राज्यपाल महोदय जी करेंगे। अनुच्छेद नंबर एक सौ चौंसठ में हो गया ना, हाँ। अनुच्छेद नंबर एक सौ पैंसठ में महाधिवक्ता होंगे। अनुच्छेद नंबर एक सौ पैंसठ में महाधिवक्ता महान्यायवादी की ही तरह होते हैं। अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ में मंत्रिमंडल विधानमंडल होगा। अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ में विधानमंडल, जबकि अनुच्छेद नंबर एक सौ उनहत्तर में, अनुच्छेद नंबर एक सौ उनहत्तर में मन आ, किसके गठन और विघटन की बात की गई है, आ विधान परिषद के गठन और विघटन की बात की गई है। और अनुच्छेद नंबर, रुक जाइए एक मिनट, लाइट बंद हो गया हमारी, चालू हो गया। अनुच्छेद नंबर कहाँ बात कर रहे थे, आ, हाँ, अनुच्छेद नंबर एक सौ उनहत्तर में विधान परिषद के गठन और विघटन की बात की गई। और अनुच्छेद नंबर एक सौ सत्तर में विधानसभा की संरचना और अनुच्छेद नंबर एक सौ इकहत्तर में विधान परिषद की संरचना की बात। आगे की बात की जाए तो अनुच्छेद नंबर एक सौ इकहत्तर हो गया, दो सौ चौदह में आएंगे। अनुच्छेद नंबर दो सौ चौदह में वही हाई कोर्ट, ये तो बता चुके हैं। और दो सौ इकतीस में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट हो सकता है। और दो सौ छाछठ में संचित निधि, दो सौ सड़सठ में आकस्मिक निधि, और दो सौ अस्सी में वित्त आयोग, तीन सौ पंद्रह में यूपीएससी, और तीन सौ चौबीस में निर्वाचन, निर्वाचन आयोग, और तीन सौ तिरालीस में राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी, और तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ और तीन सौ अड़सठ तो जानते ही हैं। तीन सौ अड़सठ वाले में संविधान संशोधन, तीन सौ बावन वाले में राष्ट्र राष्ट्रीय आपात, तीन सौ छप्पन वाले में राष्ट्रपति शासन, और तीन सौ साठ वाले में वित्तीय आपात की बात की गई, जो कि वित्तीय आपात अभी तक भारत में नहीं लगी है। तो आज अनुच्छेद को एकदम एकदम अच्छे से इतना तैयार कर लीजिएगा और जाइएगा पहला वीडियो भी देखिएगा, आपको जरूर से जरूर पसंद आएगा और अच्छे से याद भी हो गया। तो I hope कि आप लोगों को इतना अनुच्छेद अच्छे से याद हो गया होगा। नहीं याद हुआ होगा तो एक दो बार और इसे देख लीजिएगा और दिमाग में बैठा लीजिएगा, याद हो जाएगा। जैसा भी वीडियो लगा हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा है लास्ट, और ये भी बताइएगा कहाँ तक आप लोग ने देखा और इसमें से कितने याद थे आपको पहले से और कितने अभी याद किए हैं। और फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए <clears throat> गला भी साथ नहीं दे रहा है, तब तक के लिए अपने और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।